Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि जो NEET का पेपर था वो लीक हुआ है और अभी क्या री NEET होने के चांसेस हैं, कितना लीक हुआ है, उसमें क्या हुआ है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ ये भी चर्चा करेंगे कि जो NEET 24 का पेपर था वो कैसा था, इजी था 23 के कंपैरिजन में या फिर हार्ड था, कैसा पेपर था, इसके बारे में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि ये आपने भी सुना होगा कि NEET 24 का पेपर है वो लीक हो गया। सोशल मीडिया पर चार बज के बीस मिनट के आसपास ये पेपर वायरल हो रहा था। ये बात बिल्कुल सच है, लेकिन NTA ने इसके regarding क्लेरिफिकेशन दिया है कि राजस्थान का सवाई माधोपुर डिस्ट्रिक्ट में एक सेंटर है, उस सेंटर पर जो इन्विजिलेटर है उसके द्वारा गलत क्वेश्चन पेपर डिस्ट्रीब्यूट करने के कारण कुछ स्टूडेंट पेपर लेके एग्जाम हॉल से बाहर चले गए और उन्होंने लीक कर दिया। साथ में आगे NTA ने यह भी बताया है कि उस सेंटर पर एग्जाम फिर से सही कंडक्ट करवा दिया गया है। इस प्रकार का नोटिस आप ये देख रहे हैं, NTA ने अपने वेबसाइट पर भी ऐसा नोटिस डाल दिया है। इसमें अभी काफी सारे स्टूडेंट्स को ये डाउट है कि ये जो paper leak हुआ है इसकी वजह से री NEET होगा या नहीं होगा। तो मैं आपको क्लियरली बता दूँ कि अभी री NEET होने के कोई चांसेस नहीं है, क्योंकि ये जो पेपर है, जो paper leak हुआ है, NTA ने जो क्लेरिफिकेशन दिया है उसके अकॉर्डिंग ये है कि उस सेंटर पर एग्जाम फिर से कंडक्ट करवा दिया गया है, कोई किसी प्रकार की कोई परेशानी नहीं है। और इस जो paper leak हुआ है, बाहर जाके स्टूडेंट ने इसको सोशल मीडिया पर डाला है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ा है, क्योंकि ये एग्जाम खत्म होने से एक घंटे पहले हुआ है। स्टूडेंट ऑलरेडी एग्जाम दे रहे थे तो इसका इफेक्ट नहीं पड़ा है। कहने का मतलब कि एग्जाम देने से पहले अगर paper leak होता तो वो लीक में माना जाता, ऐसा NTA का मानना है। इस नोटिस के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूं ये कि ऐसा अभी री NEET होने के कोई चांस नहीं लग रहे हैं। तो आप इस भ्रम में नहीं रहें कोई भी स्टूडेंट कि री NEET होगा ये paper leak होने के मामले से। तो इस प्रकार से NTA ने ये क्लेरिफिकेशन भी कर दिया है, नोटिस भी दे दिया है और ये माना भी है कि सवाई माधोपुर डिस्ट्रिक्ट राजस्थान के में इस सेंटर पर गड़बड़ी हुई है। गलत पेपर डिस्ट्रीब्यूट करने से कुछ स्टूडेंट बाहर चले गए पेपर को लेकर के और फिर उन्होंने सोशल मीडिया पर पेपर को वायरल कर दिया। तो ये तो है पेपर की बात। अब हम बात करते हैं कि 24 का पेपर कैसा था। तो ये बताने से पहले मैं आपको बता दूँ कि हर साल की तरह इस साल भी मैंने ई बुक पब्लिश की है। ये all India quota, state quota, AYUSH veterinary की तीन बुक हैं। इसको आप हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी वेबसाइट chopra education dot in से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसकी खासियत है कि इनमें all india quota 15% जो MCC Counselling करवाता है उसमें कैटेगरी वाइज कट ऑफ दी गई है पिछले 4 साल की, और इसमें चॉइस लिस्ट भी दी गई है। इसके बाद सीट्स, कॉलेज की इंफॉर्मेशन दी गई है। तो ये सारी चीजें इसमें दी गई हैं। ऑल इंडिया 15% की भी है, AIIMS की भी है, JIPMER की भी है, ESIC की, Deemed University, AFMC, central pool quota सबके बारे में समझाया गया है all india quota की बुक में। इसके बाद स्टेट की बुक में भी सेम ऐसा ही समझाया गया है। स्टेट की बुक में भी सेम फैसिलिटी वही है, 4 साल की कट ऑफ दी गई है, साथ में चॉइस लिस्ट दी गई है, आपको कैसे चॉइस करनी है कॉलेजेस को। ऐसे ही ayush और वेटनरी की बुक में है। बुक का मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूँगा कि क्या-क्या फैसिलिटी है, किस प्रकार से बुक का प्रीव्यू भी आपको मैं दिखा दूँगा एक अलग से वीडियो बना करके। तो आप इस बुक को हमारी इस वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है सभी बुक्स का, वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। वेबसाइट आप chopra education dot in जैसे ही टाइप करेंगे, इसमें ये बुक पर क्लिक करेंगे यहाँ पर, तो आप डाउनलोड पेज पर पहुँच जाएँगे और वहाँ पर कुछ प्राइस मैंने रखा है, वो पे करने के बाद में आप ये बुक डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड आपके सिस्टम में होगी और डाउनलोड करने के बाद ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी, क्योंकि इसकी मदद से आप Counselling करवा सकते हैं। इसके लिए बुक के लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूँगा। अब state quota की भी यहाँ क्लिक करके कर सकते हैं, ayush वेटनरी की भी यहाँ क्लिक करके आप कर सकते हैं। अब बात करेंगे पेपर कैसा था, जो NEET 24 का पेपर कैसा था। मैं भी सीकर के एक एग्जाम सेंटर पर था, बच्चों से मैंने बातचीत किया है कि ये पेपर कैसा था। तो जो बच्चों का मिला जुला रिस्पॉन्स मिला है इसमें, हालाँकि बच्चों के रिस्पॉन्स से नहीं, इसको एक बार हम चेक करेंगे कि कौन से सब्जेक्ट का कैसा पिछला पेपर था और इस बार कैसा रहा है। फिर भी बच्चों के एक बार आ, उनके रिस्पॉन्स से मैं आपको बता देता हूँ, बायोलॉजी का पेपर था वो सेम 2023 के पेपर की तरह था, यानी कि ज़्यादा हार्ड नहीं था, ये इजी ही पेपर था, 2023 की तरह ही था। केमिस्ट्री का पेपर हम मानते हैं इजी टू मॉडरेट था, लेकिन फिजिक्स का पेपर लेंदी था थोड़ा सा, यानी कि फिजिक्स के पेपर को हम मॉडरेट मान सकते हैं इसमें। तो अगर कुल मिला के बात करें तो ये पेपर 2023 के पेपर के जैसा ही था, इसमें 2023 का जैसा पेपर था उसी प्रकार से था, उसमें केमिस्ट्री हार्ड थी, केमिस्ट्री उसमें लेंथी थी, तो इसमें फिजिक्स लेंथी थी, फिजिक्स इसमें थोड़ी सी हार्ड थी। तो इस प्रकार से ये मिला जुला रेफरेंस मिला है स्टूडेंट का। और बाकी इसकी कट ऑफ क्या रहेगी और कैसा पूरा का पूरा एनालिसिस हम स्टूडेंट के पेपर से लेके आएँगे, उनके उन्होंने जो अपना मार्क्स निकालेंगे कि कौन से स्टूडेंट ने कैसा पेपर अटेम्प्ट किया है, उनके कितने मार्क्स आए हैं, उसके अकॉर्डिंग हम कितने इजी क्वेश्चन थे, कितने हार्ड क्वेश्चन थे, वो हर साल लेके आते हैं कट ऑफ के बारे में। वो जल्द ही मैं वीडियो लेकर के आऊंगा और आपको ये बता दूंगा कि इतनी कट ऑफ रह सकती है। प्रीवियस ईयर में आपने भी देखा होगा, जो मेरे वीडियो देखते हैं देखा होगा, तकरीबन कट ऑफ मेरी एक्यूरेट सी ही जाती है, कहीं थोड़ा बहुत फर्क तो होता ही है क्योंकि कोई भगवान तो होता नहीं है, लेकिन फिर भी कट ऑफ तकरीबन एक्यूरेट जाती है इसमें। तो ये जानकारी थी पेपर के बारे में। बाकी डिटेल्ड में कल मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा कि क्या कट ऑफ रहेगी इसकी, क्या कट ऑफ रहने वाली है। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में, आपसे फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए जय हिंद।